भाई सभी को सुनील भैया जी का प्रणाम, सभी को आदेश। और मैं आज धाम के लिए फिर से एक सूचना लेके आया हूँ आप सबके लिए। तो वीडियो को ज़्यादा ना लंबा करते हुए मैं बता देता हूँ आप लोगों को कि आप लोगों को जो अभी दिवाली की अर्जी लगनी है, ठीक है, दिवाली के ऊपर मेरे हर टाइम हर साल अर्जी लगती है और हमारा हवन भी होता है। मैं उनके लिए पूरी रात हवन भी करता हूँ, जो हमारे जो पेशेंट होते हैं जिनकी क्रिया हो चुकी। तो इसके अंतर्गत हम ये देखते हैं कि कोई तंत्र तांत्रिक आपके ऊपर कोई क्रिया तो नहीं कर रहा है। अगर वो क्रियाएं करता है तो उसका जजमेंट हमें रहता है कि अगर क्रिया करता है तो हम उसके लिए हमारे से जो भी होता है हम करते हैं, ठीक है, धाम के अंदर। तो मैं उस दिन दिवाली के वाले दिन पूरी रात मैं धूने पे बैठता हूँ और सभी के लिए मैं जप भी करता हूँ, जो सभी की क्रियाएं मैं चेक भी करता रहता हूँ। तो इसी के साथ मैं मैं बता देता हूँ कि आपको आना कब है। तो आपको आना है पच्चीस तारीख को, ठीक है, तो ट्वेंटी फाइव अक्टूबर। तो पच्चीस तारीख को आपको लोगों को सभी को आना है। सुबह से लेके आप शाम तक आ सकते हैं मेरे पास में। पच्चीस तारीख को ही आप लोगों को आना है, इसके अलावा कोई भी डेट निर्धारित नहीं की गई है। तो आप पच्चीस तारीख को आएँ और अपनी अर्जी लगाएं। लाना क्या है साथ में वो भी सुन लो। दो आपको बूंदी वाले लड्डू लेके आने हैं, दो पेड़े लेके आने हैं और साथ में एक सरसों की तेल की बोतल जो जोत में तेल डाला जाता है, ठीक है। तो सभी को यही चीज़ें लेके आनी है और कुछ नहीं लेके आना है। सरसों की तेल की बोतल जो जोत में डाली जाती है, दो पेड़े, दो बूंदी वाले लड्डू, यही चीज़ लेके आनी है। घर का कोई भी एक सदस्य आ सकता है, ये सभी के लिए कंपलसरी है। कभी बाद में ये मत बोलना कि भैया हमने तो आपसे इलाज करवाया था और हमारा तो इलाज नहीं हुआ। तो आपको ये बता देता हूँ कि दिवाली के ऊपर, ये दिवाली का है, ये जो भोग है अर्जी का, तो ये इसके लिए आपको 25 तारीख को आना है, 25 अक्टूबर को आना है। ध्यान से सुन लेना। अगर बाद में फिर बोलोगे कोई बंदा नहीं आया तो उसकी फिर डबल फीस हो जाएगी, ठीक है। अभी ग्यारह हज़ार रुपये फीस चल रही है तो सीधी इक्कीस हज़ार रुपये होगी। अगर आप नहीं आए तो कभी बोलो कल को कि भैया हमारे को दिक्कत है, इक्कीस हज़ार रुपये फीस हो जाएगी, ध्यान रखना। तो अभी फ़िलहाल में ग्यारह हज़ार रुपये फ़ीस चल रही है तो इक्कीस हज़ार देने पड़ेंगे फिर अगर नहीं आए तो दिवाली के ऊपर। ये आपकी अर्जी लगती है, ध्यान रखना भाई, ठीक है। इसी के साथ में जय श्री महाकाल।